दोस्तो आप से भी लोगों को स्वागत है हमारे YouTube चैनल टेक्नोजोय लजी में दोस्तो आज हम लोग बात करने बाले है फ्रीफायर मैक्स अपडेट के बारे है फ्रीफायर मैक्स इंडिया में कब से अबेलेबल होगा इसको डाउनलोड कैसे करें और इसमें registration कैसे करना है इसके बारे में आज हम लोग ये topics cover करेंगे तो दोस्तो आज हम लोग आपको ये बताएंगे कि Free Fire Max में क्या-क्या changes रहेगा और Free Fire से ये कैसे separate हुआ है फूरा इसमें details में बात करेंगे तो दोस्तो वीडियो में लास्तर बने रहेए मेरा नामे जय है आप देख रहे हो टेक्नोजोय रजी चलिए वीडियो को शुरुबात करते है गेरिना Free Fire Max का बीटा टेस्टिंग स्टार्ट हुआ था इंडिया में 24 अब जून को 3 बच कर 30 पीम पे और ये भी कबर आ रहा है कि गेरिना Free Fire Max 2020 के लास्ट में आप लोग को officially launch होते हुए दिख जाएगा Free Fire Max का जो new graphics होने बाला है उसके उपर developers काम कर रहे है आप लोग को new high level का graphics Free Fire Max में देखने के लिए मिल जाएगा तो दोस्तो चलिए अभी आप लोग को दिखाते हैं live करके कि गेरिना Free Fire Max में जो graphics आने बाला है उसमें कैसा कैसा inbuilt रहेगा और आप लोग को क्या क्या इसमें feature देखने के लिए मिल जाएगा अभी चलते हैं अपने mobile screen के उपर तो guys हम लोग आगए अपने mobile screen के उपर तो दोस्तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो कि ये जो lobby है न ये बिलकुल नई lobby है और ये जो players है आप लोग को दिख रहा है कि ये players अभी हमें चलता हुआ दिख रहा है ये lobby बिलकुल 3D है और elastic है तो आप लोग को चलता हुआ players इसमें पहले दिखने के लिए मिल जाएगा आप जो split icon दिखते हो तो उसमें आप लोग अगर click करते हो उस पे अगर आप लोग टाच करते हो तो ये move करना बंद कर देगा और अगर आप लोग फिट से इसे touch करते हो तो ये move करना फिट से start कर लॉबी बिल्कुल 3D है और Elastic है Graphics Ultra है आप लोग को इसमें Ultra Graphics देखने के लिए मिल जाएगा और लॉबी बिल्कुल Elastic रहेगा दोस्तो 3D फीचर है आप लोग को देखने के लिए मिल जाएगा Free Fire Max में तो दोस्तो इसके लिए आप लोग को बस Self Registration करना परेगा Game जो है वो आप लोग को Play Store में देखने के लिए भी मिल जाएगा और जो Registration Link है आप लोग को Website में ये Link देखने के लिए मिल जाएगा Guys Registration के बारे में और भी बात करेंगे इससे पहले अगर आप हमारे चनल में नहीं हो तो हमारे चनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को जरूर दबाना Free Fire Max का Latest Update आप लोग को हर वक्त मिलता रहेगा और Guys ये वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लग रहा है तो मन से एक लाइक कर देना कोई भी Question रहा नीचे आप लोग कॉमेंट करके हमें जरूर बता सकते हो Keep Support Technology तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि ये जो Free Fire Max का Update है ये बहुत ही बड़ा Update है और ये काला हरी थिम है जो आप लोग इसमें देख सकते हो कि इसमें बहुत ही सारा नया Graphics आट किया गया है 3D Graphics है आप देख सकते हो इसमें जो House है बहुत ही अच्छा लग रहा है दिखन देखने के लिए मिल जाएगा पहला जो पॉइंट रहता है पहला अपडेट रहता है इंप्रूप्ट ग्राफिक्स HD, HDR और Ultra HD आप लोग को नया Graphics देखने के लिए मिल जाएगा 3D Graphics रहेगा दोस्तों HD, HDR और Ultra HD में आप लोग Free Fire Max को यूज कर पाऊगे जो कि एकदम स्मू में Free Fire Max को Enjoy कर पाऊगे, Free Fire Max में New Graphics डिजन किया गया है, 50 Players के लिए एक मैप में, तो गाइस अभी आप लोग 50 Players के साथ Free Fire Max को Enjoy कर सकते हो, New Graphics रहेगा दोस्तों, बिलकुल नहीं Elastic है, बहुत ही बरिया रहेगा गेम खेलने में, आप लोग को बहुत ही मज़ा आने वाला ह Free Fire Max में, दोस्तों वीडियो अगर आप लोग को अच्छा लग रहा है, तो मन से एक लाइक जरू कर देना, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है, आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत महत्पून होता है, तो गाइस अगर आप लोग हमें Social Media पर फॉलो करना चाहते हो, लाइक, F भी, Facebook, Insta, तो हम लोग यहापे अपना Social Media Links प्रोवाइट किया है, आप लोग जाके फॉलो कर लेना, यहापे हम लोग latest update डालते रहते हैं, जो दूसरे update के बारे में बात करते है, confirm आप लोग को देखने के लिए मिल जाएगा, वो रहता है Customize of Controls, तो दोस्तों, Controls के उपर आप लोग को बहुत ही सारा नया-nया Customization देखने के लिए मिल जाएगा, प्लेयर्स के उपर और नया जो वीकेल्स आएगा, उसके उपर आप लोग कस्टमाइजेशन नही तरीके से कर पाऊगे, दूसरा जी फीचर रहता है Free Fire Max का, वो रहता है Free License for Android Operating System, तो जो लोग Android Operating System से अपना Free Fire Max एकाउंट को चलाने वाले हो, तो आप लोग को बहुत ही अच्छा Free License देखने के लिए मिल जाता है, तो अभी आप लोग Free License से Free Fire Max को enjoy कर पाऊगे, जो की एक नया फीचर निकल के आ रहा है Free Fire Max का, जो रास फीचर रहता है Free Fire Max का, वो रहता है The Movement of Players Very Smoothly, तो द लेक होता था Free Fire में आप लोग खेलते हुए, वो लेक अभी आप लोग को दिखने के लिए नहीं मिलेगा, लाइक ये PUBG को टक कर देने वाला है, जो नया Free Fire Max आ रहा है, इसमें आप लोग को बहुत ही तरीके का कस्टमाइजेशन के साथ, बहुत ही अच्छा Free License के साथ, लोड नहीं कर सकते हो, बड़े बड़े यूट्यूबर्स को ये लिंक मिल सकता है दोस्तो, वैसे मुझे भी ये लिंक नहीं मिलेगा दोस्तो, तो दोस्तो आप लोग बीटा टेस्टिंग के लिए एपलाई कीजिए, क्या पता हमें भी मिल जाए, बट ये जो गेम है ना, स्टेविल वर्शन में आने में कम से कम पास से साथ महीना लग जाएगा दोस्तो, मतलब कि आप लोग को 2020 के एंड में या 2021 के एंड में ये गेम प्लेश्टूर में एकदम अपिशियल ही देखने के लिए मिल जाएगा, तो दोस्तो आप भी जाएए, जो रेजिस्टेशन है वो हो गया है, स्टार्ट आप लोग रिजिस्टेशन करना स्टार्ट कर दीजिएगे, क्या पता आप लोग को भी मिल जाएए और हमें भी मिल जाएए, अगर आप लोग को मिल जाए तो हमें आप लोग को में इस नायोग कर देना, लेटेश नोटिफिकेशन, फ्रीफा Pixel McC法 बहुत ही सारा मिलता रहेगा दोस्तों Keep watching technology और हमें अगर आप लोग Instagram, Twitter और Facebook पे follow करना चालते हो तो link में description में देता हो दोस्तों आप लोग जाके check out कर लेना मिलता दोस्तों अगले वीडियो में आज के लिए जैहिंद